एक और डिफरेंस देखने को मिलता है, आपका व्यवहार, बर्ताव, आप किस व्यक्ति के साथ हैं, ये सामने वाले नए व्यक्ति को देखकर समझ में आता है कि आप मित्र के साथ हैं या बॉस के साथ हैं या किसी अपने हस्बैंड के साथ हैं या वाइफ के साथ हैं या गर्लफ्रेंड के साथ हैं या बॉयफ्रेंड के साथ हैं या सास ससुर जी के साथ हैं या मम्मी पापा के साथ हैं। उदाहरण के तौर पर एक महिला जिसकी नई नई शादी हुई, एक लड़की जिसकी शादी हुई, बड़े महानगरों की बात नहीं कर रहा मैं, उसको शामिल नहीं कर रहा, मैं इंडियन सभ्यता के हिसाब से बात कर रहा हूं। तो जब वो ससुराल में होगी तो उसके सर पे पल्ला होगा, हो सकता है घूंघट भी हो। तो नए लोगों को देखकर जो पुराने जो लोग हैं वो अपने आप देखकर उसको समझ जाएंगे कि ये यहाँ पे बहू है, क्योंकि ससुराल है ना ये। अब यही महिला आपको दूसरे शहर में मिले किसी, अक्सर पहले लोग ऐसे ही दो जगह जाते थे, ज्यादातर एक तो ससुराल में पाए जाते थे, नहीं तो फिर मायके में पाए जाते थे। तो उस लड़की को कोई भी देखकर बता देगा कि हाँ भाई मैरिड तो है, बट अब ये जिस तरह से है इसका रहन सहन अब ये दिखा रहा है कि ये अपने मायके में है। फनी सी बात है, कभी ऑब्जर्व करके देखिएगा, अपने आप समझ में आएगा लोगों का एक दूसरे से बात करने का तरीका। अभी आप किसी व्यक्ति का फोन रिसीव करें तो जब बात करेंगे ना, तो बात करने का सेंस ये बता देगा सामने वाले को कि उस तरफ कौन हो सकता है, आपका मित्र हो सकता है, आपके पापा हो सकते हैं या कोई और हो सकता है, वो टोन ही बदल जाएगी। इसलिए मैंने कहा मोर देन 60% कम्युनिकेशन हमारी बॉडी लैंग्वेज से होता है। आप नहीं बोल रहे हैं तो भी आपकी बॉडी बोल रही है। इतना ध्यान रखना पड़ता है एक बातचीत करने के लिए। और अगर यही ऊर्जा हमने ट्रांसलेशन में घुसा दी तो फिर कैसे इफेक्टिव लैंग्वेज बोलना सीखेंगे, बोल पाएंगे? It can be done या कांट बी डन? हो ही नहीं सकता साहब, it can't be done. तो चीजें बिल्कुल पॉइंट बाय पॉइंट समझ में आ रही हैं कि भाषा बोलना है, भाषा के लिए सिचुएशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद आगे बढ़े, सिचुएशन से विचार दिमाग में आए, विचारों को सामने वाले तक पहुंचाना शुरू किया तो हमें लैंग्वेज की जरूरत पड़ी। और जब लैंग्वेज को देखा तो उसमें दो तरह के सेंटेंसेस मिले, एक्शन और एक एक सेंटेंस को थोड़ा ब्रेक किया तो हमने तीन चीजें देखी।
और एक्शन या नो एक्शन। लेकिन हमने ज्यादा फोकस अपने टाइम वर्ड पर किया, इसीलिए जब वो प्लेटफॉर्म पर गए थे तो आपने सबसे पहले सही ट्रेन पकड़ने के लिए ट्रेन का नंबर देखा था कि भाई ट्रेन का नंबर क्या है जो आपके टिकट पर लिखा हुआ है, वो ट्रेन का नंबर है। और जो अनाउंसमेंट चल रहा है, ये दो चीजें आपको बताती हैं। फिर तो अपना कोच भी मिल जाता है और सीट भी मिल जाती है। अग्री? लेकिन नए व्यक्ति को समझ में नहीं आता, उसे ये नहीं पता चलता कि ट्रेन का नंबर क्या है। और बड़ी बात यह है कि ट्रेन की आने का नंबर अलग होता है और जाने का नंबर अलग होता है, तो ये भी उसी को पता होगा जो ट्रेवल करता रहता है। क्या नए व्यक्ति को ये पता होगा? नहीं। इसलिए हमें ऑब्जर्वेशन बनानी पड़ती है। तो जब सेंटेंस बार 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 आपके सामने आएगा तो आपका सेंटेंस पर ध्यान एक जगह ज्यादा होगा। वो कौन सी जगह है? सिचुएशन को रिप्रेजेंट क्या करता है? तो नजर कहां होनी चाहिए? टाइम वर्ड पर। वही नजर होनी चाहिए, वहीं पकड़ बनी हुई है। टाइम वर्ड ही सिचुएशन को बयां कर रहा है और इसी टाइम वर्ड के आधार पर एक्शन का लुक चेंज हो रहा है, फॉर्म चेंज हो रही है। हो रही है कि नहीं हो रही है? जो 5 फॉर्म थी उनमें से कौन सी आएगी वो टाइम वर्ड से समझ में आएगी। और यही टाइम वर्ड डूअर के हिसाब से चयन किया जाएगा कि उसमें सूटेबल हो, उसको वो सपोर्ट करे, तब जाकर लैंग्वेज में एक सेंटेंस का सेंस बनना शुरू होगा, भाव बनना शुरू होगा। I hope कि अब आपको Grammar की इंपॉर्टेंस समझ में आई और वोकेबलरी के बारे में भी पता चला कि वोकेबलरी का जो सेंस बनता है वो बहुत ज्यादा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वोकेबलरी तो रिप्लेस की जा सकती है, बाद में भी बदली जा सकती है, सीखी भी जा सकती है, लेकिन एक अच्छी भाषा बोलने के लिए जिसमें सेंस बन जाए उतने वर्ड्स आने चाहिए। और मैं ये मानता हूं कि आपको उतने वर्ड्स आते हैं, लगभग 2500 से 3000, कुछ लोग 3500 भी वोकेबलरी मानते हैं शब्द एक अच्छी भाषा बोलने के लिए। हम 2500 भी मानकर चलते हैं। छोटे छोटे से शब्द हैं, वो आपने सुने हुए हैं, आ नहीं रहे हैं जुबान पर सही समय पर, क्योंकि ये ट्रेनिंग नहीं हुई ना, इसलिए हम इस ट्रेनिंग को कर रहे हैं। It is a must. Sorry, तो मेरे साथ बोलेगा I am actioning. और अगर इस बात को कंफर्म करना पड़ जाए तो, इस he is actioning को कंफर्म करना पड़ जाए तो इज, क्योंकि हमारी नजर तो कहां है? टाइम वर्ड पर है ना। आपने देखा जब कोई शो होता है, एक ऑडिटोरियम है, उसमें पूरा डार्क है और एक फोकस लाइट है जो सिंगर पर है, और वो सिंगर जहां जहां मूव कर रहा है वो फोकस लाइट वहीं वहीं मूव कर रही है। आपकी फोकस लाइट किस पर होनी चाहिए?
किस पर होनी चाहिए? क्योंकि टाइम वर्ड को ही करना है हमें जो करना है। विचार कंफर्म करना होगा तो टाइम वर्ड को ही फोकस लाइट बनाकर बाहर निकाल लेंगे। नॉट लगाना होगा तो टाइम वर्ड को ही मैं पीछे नॉट लगा देंगे और सेंस भाषा का बनता चलेगा। तो मैं हैव बाहर निकालता हूं और पूछता हूं, have you understood? ये तो मैंने पूछा, I have. अब जरा गंभीरता से सोचिए, जो काम आपके साथ प्रोग्रेस में है और जो काम आपने फिनिश किया है, जरा उस काम को चेक करिए, चाहे वो क्लीन हो, चाहे वो टेक टी हो, चाहे वो टेक बाथ हो, चाहे वो टेक ब्रेकफास्ट हो, चाहे वो कम हो या फिर गो क्यों ना हो। देखिए क्या ये काम रेगुलर बेसिस पर हो रहा है, बार बार हो रहा है? देखिए क्या ये पहले भी हुआ था, और ये भी देखिए क्या ये आगे भी होगा। जैसे आप यहां बैठे हैं ऐसे कल भी बैठे थे और कल भी सीख रहे थे, और ऐसे आने वाले कल में भी बैठेंगे और ऐसे कल में भी सीखेंगे। I agree. तो ऐसे काम जिंदगी बन गए, जिंदगी में शामिल हो गए, जीवन का हिस्सा बन गए। और जब ऐसे काम जीवन का हिस्सा बन गए तो जो प्रोग्रेस में हमने वाक्य बनाया था ना, सेंटेंस क्या कहा था? तो सेंटेंस क्या कहा था? I am actioning. तो अब क्या हम इस समय की बात कर रहे हैं? नहीं, तो एम हटा देंगे। क्या हम प्रोग्रेस की बात कर रहे हैं? कहां कर रहे हैं हम? कहां कर रहे हैं प्रोग्रेस की बात? हम तो ये कह रहे हैं जो काम मैं कर रहा हूं ये काम पहले भी हुआ था और आगे भी होगा। अब ये क्यों होगा और क्यों हुआ था? क्योंकि जीवन का हिस्सा है ना, ये जीवन बन गया ना, जीवन में शामिल हो गया ना। तो जो काम जीवन में शामिल हो गया, अब बताओ जीवन में शामिल काम क्या प्रोग्रेस है? इस काम की तो प्रोग्रेस है, लेकिन ऐसे और भी तो काम होंगे जिनकी अभी प्रोग्रेस नहीं है, जो अभी प्रोग्रेसिव नहीं है, ऐसे भी तो होंगे। जब नहीं है और हम उनकी चर्चा कर रहे हैं तो हम इन क्यों लगाएंगे? अगर प्रोग्रेस होते और उनकी चर्चा करते तो इंग लगता ना, प्रोग्रेस है और ना उसकी बात कर रहे हैं। क्या नाश्ता करना प्रोग्रेस है आपके साथ? है? अभी प्लेट आपके सामने है? नहीं है, लेकिन लाइफ का हिस्सा है, है कि नहीं है? अब ये बात और है कि मैंने अभी आपको नाश्ते की प्लेट दे दी, नाश्ता सामने है, एक एक समोसा दे दिया, अब समोसा खा रहे हैं।
तो पहले क्या फील किया? वर्क इन, समोसे का स्वाद बाद में लेना, पहले फील कर लो, वर्क इन प्रोग्रेस। लेकिन बोलोगे क्या? और ईट को हटाकर हम टेक लगा चुके हैं, तो क्या बनेगा? I am taking क्या? समोसा। और वो नाश्ता है इसलिए कह दिया I am taking breakfast. समझ में आ रहा है? जैसे ही नाश्ता फिनिश, प्लेट साइड में रखी और कहा,
I have finished breakfast.
तो फिनिश क्यों कहेंगे? टेक की थर्ड फॉर्म क्या है?
I
take की थर्ड फॉर्म क्या है? Taken.
have taken.
I have नहीं है, टेकन है। तो अब क्या बनेगा?
I have taken breakfast.
ये बनेगा। तो सामने वाले को भी देखकर उसको भी बोल दिया कि